ताइवान पर अमेरिका की नीति क्या है? अमेरिका चीन की वन चाइना पॉलिसी को समर्थन देता है। इस पॉलिसी के तहत चीन यह दावा करता है कि ताइवान पर भी चीन का ही शासन है, यानी चीन और ताइवान एक ही देश है। चीन इस नीति के तहत ताइवान के अलावा हांगकांग और तिब्बत को भी अपना हिस्सा घोषित करता है। इस नीति के तहत अमेरिका ने अब तक ताइवान की बजाय चीन के साथ अपने संबंधों को औपचारिक मान्यता दी हुई है और अमेरिका ने भी इस वन चाइना पॉलिसी को स्वीकार किया है, उनके विदेश मंत्रालय ने स्वीकार किया है और वो इसी को फॉलो करते आए हैं अभी तक। अमेरिका कहता था कि वो ताइवान और चीन के बीच नहीं आएगा और उन्हें अपने मसले खुद सुलझाने के लिए वो स्वतंत्र होंगे। फिर भी नैन्सी पेलोसी ने ताइवान का न सिर्फ दौरा किया बल्कि वहां जाकर ऐसे बयान भी दे दिए जो अमेरिका की ताइवान नीति से मेल नहीं खाते। और यही अमेरिका की स्ट्रेटेजिक एम्बिगुटी है जिसके तहत वो विवाद खड़ा करके एक तरफ हो जाता है और फिर युद्ध या किसी आक्रामक टकराव की स्थिति का फायदा भी उठाना चाहता है।